नमस्कार दोस्तों, Bharat ek soch देख रहे हैं आप। दोस्तों, लोकसभा चुनाव हमारे सामने है और उससे ठीक पहले Chandrashekhar को सरकार ने Y+ सुरक्षा दे दी है। यानी अब Chandrashekhar जो कि अब कड़ी सुरक्षा के बीच में रहेंगे। इससे पहले केंद्र सरकार की ओर से दोस्तों mayawati के भतीजे आकाश आनंद को सुरक्षा दी गई थी और अब Chandrashekhar को सुरक्षा दे दी गई है। दोस्तों, राजनीति में टाइमिंग बहुत मायने रखती है, बहुत महत्व रखती है और लोकसभा चुनाव से ठीक पहले दोनों ही नेताओं को सुरक्षा देना क्या कहलाता है। जो राजनीतिक पंडित हैं वो अपने अपने तरीके से इसके मायने निकाल रहे हैं कि इसके पीछे की आखिर वजह क्या हो सकती है। लेकिन जो अभी बात निकल कर आई है, जो खबर निकल कर आई है अंदर खाने से, वो हम आपको बताने जा रहे हैं। दोस्तों, कहा यह जा रहा है कि आईबी की रिपोर्ट के आधार पर भीम आर्मी प्रमुख Chandrashekhar azad को सुरक्षा दी गई है। क्या था वो अलर्ट, क्या थी वो रिपोर्ट, वो भी हम आपको बताएंगे। अब उनकी सुरक्षा में कमांडो तैनात कर दिए गए हैं। Chandrashekhar अब कमांडो के घेरे में, कई कमांडो होंगे जिनके घेरे में अब चलेंगे, जहां जहां भी वो रहेंगे, घर हो या फिर बाहर, सुरक्षा तैनात रहेगी। दोस्तों, अंदर की खबर यह है कि Chandrashekhar को पिछले दिनों एक गुप्त सूचना मिली थी कि मेरठ के कुछ बदमाश उनके पीछे लग गए हैं और उनको, उनके, उनको खतरा भी है और जान का खतरा भी हो सकता है, उनके ऊपर हमला भी हो सकता है। यूपी पुलिस की रिपोर्ट केंद्र सरकार को भेजी गई। Chandrashekhar ने यह जानकारी खुफिया विभाग को दी थी। उसके बाद uttar pradesh पुलिस ने एक रिपोर्ट तैयार की और उसको केंद्र सरकार को भेज दिया गया, जिसके बाद केंद्र सरकार ने बुधवार से Chandrashekhar को सुरक्षा प्रदान कर दी है। पिछले साल की अगर हम बात करते हैं दोस्तों, तो पिछले साल Chandrashekhar पर देवबंद में जानलेवा हमला हुआ था। उनकी गाड़ियों पर, उनकी गाड़ी जो थी उसके ऊपर कई सारी गोलियां बरसाई गई थी और ताबड़तोड़ फायरिंग की गई थी और इस दौरान एक गोली Chandrashekhar की पीठ को छूती हुई निकल गई थी। और उस वक्त से ही कहा यह जा रहा था, जो Chandrashekhar के समर्थक हैं वो लगातार कह रहे थे, इस बात की मांग कर रहे थे कि Chandrashekhar जिनको सुरक्षा प्रदान करनी चाहिए, सुरक्षा मुहैया करानी चाहिए। जब हमला हुआ दोस्तों, Chandrashekhar घायल हो गए और उसके बाद उनको अस्पताल में भर्ती कराया गया और बाद में उन्हें सोशल मीडिया पर फिर से धमकी मिली थी। तो एक के बाद एक धमकियां भी मिल रही थी और उनके ऊपर हमला भी किया गया था। दोस्तों, ये कहा जा रहा है कि अब चुनाव आ गए हैं, Nagina Seat से चुनाव लड़ रहे हैं Chandrashekhar, उससे ठीक पहले ये सुरक्षा दी गई और पिछले साल भी जब हमला हुआ था, गोलियां चली थी, उस वक्त कुछ लोग ये सवाल कर रहे हैं कि उस वक्त Chandrashekhar को क्यों सिक्योरिटी मुहैया नहीं कराई गई। इस कैटेगरी की सुरक्षा में दोस्तों 11 कमांडो तैनात किए जाते हैं, जिसमें 5 पुलिस के स्टैटिक जवान और वीआईपी की सुरक्षा में उनके घर और ऑफिस या फिर आसपास जहां भी वो रहेंगे तो उनके आसपास रहेंगे। और इस कैटेगरी में दोस्तों 6, अ, पीएसओ की तैनाती की जाती है, जो कि 3 शिफ्ट में काम करते हैं, शिफ्ट चेंज होती है और 6 पीएसओ हैं।
दरअसल दोस्तों, Chandrashekhar azad नगीना Lok Sabha सीट से चुनाव लड़ने का उन्होंने ऐलान कर दिया था। उन्होंने पिछले दिनों यहां से अपना नामांकन पत्र भी दाखिल कर दिया था। पहले ये कहा जा रहा था कि Chandrashekhar और samajwadi party मिलकर यहां पर चुनाव लड़ सकती है। कई राउंड की बातचीत भी हुई थी, जैसा कि हमने पहले भी आपको बताया, और ये कहा जा रहा था कि सपा के सिंबल पर या तो बात बन सकती है या फिर Chandrashekhar अपनी पार्टी के सिंबल पर चुनाव लड़ सकते हैं, बीच का रास्ता कोई निकल सकता है। लेकिन बेनतीजा रही सारी मीटिंग और आखिरकार akhilesh yadav ने Nagina Seat से अपना प्रत्याशी उतार दिया। उसके बाद ये साफ हो गया कि Chandrashekhar अब samajwadi party के साथ नहीं है और Chandrashekhar ने अलग से अपना नामांकन दाखिल कर दिया, चुनाव लड़ने का फैसला कर लिया, अकेले चुनावी मैदान में उतरने का फैसला कर लिया Chandrashekhar azad ने। और अब सरकार की तरफ से उनको सुरक्षा भी मुहैया करा दी गई है। इसको बीजेपी की दूर की सोच के तौर पर भी देखा जा रहा है। दोस्तों, एक तरफ mayawati के भतीजे आकाश आनंद को सुरक्षा दी गई है और दूसरी तरफ Chandrashekhar को भी अब सुरक्षा मुहैया करा दी गई है। जब आकाश आनंद को सुरक्षा दी गई थी दोस्तों, तब ये कहा जा रहा था, तब कई सारे लोग थे जो सवाल उठा रहे थे कि जब आकाश आनंद को सुरक्षा दी जा सकती है तो Chandrashekhar को क्यों नहीं दी जा सकती। फिलहाल अब उनको भी सुरक्षा मिल गई है। Nagina Seat पर Chandrashekhar काफी दिनों से दोस्तों मेहनत कर रहे हैं, लोगों के बीच में जा रहे हैं। काफी दिनों से, पिछले काफी दिनों से Nagina Seat पर वो उस क्षेत्र में लगातार लोगों से जनसंवाद कर रहे हैं और लोकसभा चुनाव की तैयारी कर रहे थे। ऐसे में उनको एक मजबूत कैंडिडेट के तौर पर देखा जा रहा है कि जो लोगों में पैठ बनाई है उन्होंने, उनको एक मजबूत प्रत्याशी के तौर पर देखा जा रहा है। दोस्तों, 11 कमांडो तैनात किए गए हैं इस कैटेगरी के तहत 11 कमांडो तैनात किए गए हैं Chandrashekhar की सुरक्षा में। 5 स्टैटिक जवान हैं, वीआईपी की सुरक्षा में उनके घर और आसपास रहेंगे, जैसा कि मैं पहले भी बता चुका हूं। तो ये एक जब जब ये खबर निकल कर आई तो बहुत लोग ये कह रहे हैं, बहुत लोग इस पर बातचीत कर रहे हैं कि आखिर इसके पीछे की क्या आ, क्या कहानी है, क्या इसके पीछे कोई बातचीत चल रही है, क्या इसके पीछे कोई रणनीति बनाई जा रही है। क्योंकि जब जब चुनाव होते हैं और उससे ठीक पहले अगर कोई गतिविधि होती है, सरकार की तरफ से कोई फैसला लिया जाता है, तो ऐसे में इसको राजनीतिक चश्मे से ज़रूर देखते हैं लोग कि क्या इसके पीछे कोई राजनीतिक कारण तो नहीं है। तो आप भी इसका विश्लेषण ज़रूर करें, इस खबर का विश्लेषण ज़रूर करें कि इसके पीछे की कहानी क्या हो सकती है, इसके पीछे का इसके पीछे का क्या विश्लेषण होगा, जरा वो आप हम लोग को हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। दोस्तों अपनी राय आप ज़रूर दीजिएगा, आपकी राय बहुत मायने रखती है। बहुत शुक्रिया दोस्तों।